स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ आज के शो Future Friday में। आज हम लोग बात करेंगे COST का पैराडॉक्स के बारे में, तो आइए इसे समझते हैं। तो सबसे पहले मैं बार-बार समझा देना, जब भी आपके सामने कोई नया technology आता है तो हम लोग थोड़ा ज़्यादा खो जाते हैं फिजिक्स में या इंजीनियरिंग में। आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है। फिजिक्स जो है बताता है ये हो सकता है कि नहीं, इंजीनियरिंग बताता है कि हम लोग कर सकते हैं कि नहीं। जैसे कि फिजिक्स में कहा जाता है कि आप लाइट स्पीड के आसपास तक जा सकते हो, ठीक है, लाइट स्पीड क्रॉस नहीं कर सकते लेकिन लाइट स्पीड के पास जा सकते हो। लेकिन इसका ये मतलब नहीं ना कि हमारा प्लेन 90% ऑफ लाइट स्पीड चल रहा है, नहीं चल रहा है। तो इंजीनियरिंग क्या बोलता है? इंजीनियरिंग बोलता है कि भैया मार्क 1, आप मार्क 2, मार्क 3 ये सब कर सकते हो, ठीक है। अब रहा बात कि ये होता क्यों नहीं है, अगर आप मार्क 3 तक हमारा प्लेन बन रहा है, जा रहा है, तो मार्क 3 पे हमारा पैसेंजर जेट क्यों नहीं चल रहा है? वो आता है सबसे इंपॉर्टेंट लेयर पे, इकोनॉमिक्स। तो सब चीज़ का कोर समझना बहुत ज़रूरी है। इकोनॉमिक्स एकदम क्लियर है, फैक्चुअल रियलिटी है, इसको आप छेड़ नहीं सकते, इसको हैक नहीं किया जा सकता। और अगर ज़बरदस्ती आप मार्केट फोर्सेस पे कंट्रोल करते हैं, जैसे सोवियत यूनियन किया या चाइना किया, उसका लॉन्ग टर्म पेनल्टी बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। तो आपको कभी भी कुछ समझना है कि क्या ये चीज़ सक्सेसफुल होगा कि नहीं होगा लॉन्ग टर्म में। शॉर्ट टर्म में बहुत नॉइज़ होता है डेटा में, आप बहुत कंफ्यूज हो जाइएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा ब्रीद आउट करेंगे तो आप आराम से उस जगह पे जा सकते हैं जहाँ 6 साल पहले से आप हल्ला कर रहे हो कि भैया ये हाइपरलूप सिर्फ धांधली है, कुछ नहीं होने वाला है, और बाद में उस टाइम आपके पीछे सब लोग चिल्लाएंगे और फिर अभी बोलेंगे हाँ बात तो सही था यार, मिलियंस ऑफ डॉलर डूब गया। तो बात वही है, फिजिक्स, इंजीनियरिंग, इकोनॉमिक्स, ये कभी नहीं बदलने वाला है। तो वही समझिए, हमारी दुनिया की जो कॉम्प्लेक्सिटी आपको दिख रही है कि ये क्यों काम किया, दूसरा क्यों नहीं किया, हम लोग बहुत ज़्यादा खो जाते हैं उसके अंदर, उसमें, उसमें अच्छा ये हुआ वो हुआ, जनरली यही तीन चीज़ पे चलता है। ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना, ये इंजन क्यों नहीं बना, वो इंजन नहीं बना, जनरली इंजीनियरिंग बता देगा। ये क्यों नहीं कर दिया, वो क्यों नहीं, जनरली फिजिक्स बता देगा। तो समझना बहुत ज़रूरी है। तो एंड में पैसा जो है वो क्या है? पैसा जो है उससे आप कुछ करते हो, पैसा से या तो आप प्रॉफिट लेते हो या तो वैल्यू लाते हो। जैसे कि अगर आप देश को देखते हैं तो देश इन्वेस्टमेंट करता है दो तरीके का, एक होता है जिससे प्रॉफिट आता है, एक होता है जो वैल्यू लाता है। जैसे आप सिंपल लीजिए, आ, मतलब मैं यहाँ सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, इस सब का आप पूरा, आ, ये पढ़ सकते हैं, पीएचडी लोग करते हैं इस सबको समझाने के लिए, लेकिन मैं यहाँ पे इसको एकदम आम पब्लिक के लेवल पे ला रहा हूँ कि आप खुद क्यों ना फिसलो, मतलब ऊपर वाले लोग ऊपर वाला काम करने हैं, लेकिन आप और हम ना फिसलें उसके लिए हम ये बता रहे हैं। तो वैल्यू और प्रॉफिट में अंतर क्या हुआ? जैसे कि भारत सरकार रोड बनाता है, क्यों बनाता है? ताकि उससे ज़्यादा ट्रेडिंग हो, उससे ज़्यादा लोग इधर से उधर जाएं, उससे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट हो, टैक्स जनरेट हो, टोल जनरेट हो, प्रॉफिट हो। वैल्यू क्या है? वैल्यू है सबसे जिसको आप नाम नहीं दे, जैसे कि सेफ्टी एंड सिक्योरिटी, तो उसमें क्या है? आर्मी, आर्मी को जितना पैसा दिया जा रहा है वो खत्म हो जाएगा, मतलब आपको दिया काम खत्म सर, उससे टोल वापस नहीं आने वाला है, लेकिन उससे आपका पीस आता है, सिक्योरिटी आता है। यानी कि अब आप कहते हो कि इंडिया से कोई कंटेनर शिप निकल रहा है, वो जा रहा है, जैसे मान लीजिए साउथ अफ्रीका में कुछ भी करने के लिए, ट्रेडिंग के लिए जा रहा है, तो आप कैसे गारंटी दे सकते हो वो जा रहा है? इंडियन नेवी बोलेगा थारा भाई संभाल लेगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और हमें कैसा श्योर है कि, अ, मतलब हमारे बॉर्डर के रीजन में लोग, अ, आराम से ट्रेडिंग व्रेडिंग कर सकते हैं, वैल्यू जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि आर्मी है, हम संभाल लेंगे। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। वैल्यू होता है जो एक तरफा पैसा आप डाल रहे हैं, लेकिन उसके बदले कुछ मिल रहा है, जिसे आप मॉनिटरी नहीं कर सकते लेकिन उसकी इंपॉर्टेंस है।
फिर दूसरा डायरेक्ट प्रॉफिट हो गया कि जैसे कि अगर आप एक शहर में मेट्रो बनाते हैं, आइडियली आइडियली ये होना चाहिए कि उस शहर का फ्यूल कंजम्पशन घटना चाहिए, कंजेशन घटना चाहिए, रोड का मेंटेनेंस कॉस्ट घट जाए, मतलब कि या तो ये सब नहीं घट रहा है तो पॉपुलेशन ग्रोथ होने लगे, यानी कि सिटी चोक पॉइंट पहुंचता है, मेट्रो बन जाता है, चोक पॉइंट आगे बढ़ जाता है। यानी कि अगर वो मान लीजिए पाँच लाख लोगों को इधर उधर कर पा रहे थे ठीक से, जो नेटवर्क है वो पाँच लाख में आपने मेट्रो खोल दिया, मेट्रो भी ओवरफ्लो होने लगा, तो यानी क्या हो गया, आप दस लाख लोगों को इधर से उधर कर पा रहे हैं, यानी कि ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ गया। तो जनरली यही दोनों चीज़ की कोशिश की जाती है। और अगर आप बहुत खुशकिस्मत रहे तो ऐसा भी हो सकता है कि जिसमें दोनों मिल रहा है, आप लोग लिस्ट दीजिए इसमें दोनों में ऐसा क्या होगा, तो हिसाब कीजिए। और हर चीज़ ये तीन लेयर से हो जाता है। आप बोलोगे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, उसको कैसे चेक करोगे, फिजिक्स आपको इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं, इंजीनियरिंग में बहुत लगाना, जैसे कि ज़मीन के नीचे कर देते हैं, जगह नहीं खरीदना, लेकिन तब इंजीनियरिंग सीधा बोलेगा इकोनॉमिक्स में फेल हो जाएगा। क्यों? टनल महंगा होता है, टनल बोरिंग मशीन फ्री है, टनल के इंजीनियर्स फ्री हैं, उसको कर पाने का जो ब्यूरोक्रेसी है लुट मारेगा। एग्जाम्पल है, हर देश का टनलिंग देखिए, किसी भी देश का टनलिंग ऐसा नहीं हम यहाँ हैं हमने टनल बनाया टनल बन गया, ऐसा किसी का नहीं हुआ है, हुआ ही नहीं है, ये आज तक है ही नहीं। <laughs> तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आपको ये तीनों परत को देखना पड़ेगा कि टनलिंग की फिजिक्स पता है हमें, इंजीनियरिंग सॉलिड है, सॉर्टेड है, इकोनॉमिक्स वो हमेशा फेल हो जाता है, हमेशा, एक बार नहीं, बार बार नहीं, हमेशा। तो ये सब आपको समझना पड़ेगा, तभी आप हिसाब लगा पाओगे। हम्म, जैसे कि वाराणसी में रोपवे पे तुक्का मारा जा रहा है, क्यों मार रहे हैं? क्योंकि भैया मेट्रो के लिए ज़मीन नहीं है, ये मतलब ट्राम के लिए ज़मीन नहीं है, मेट्रो के लिए बजट नहीं है, बचा क्या? तो कॉन्टेक्स्ट वही समझ, ये तीनों परत से आप सोचिएगा ठंडे दिमाग से, आधा से ज़्यादा चीज़ क्लियर होने लगेगा। और यहाँ पे अगर कोई चीज़ क्लियर नहीं हो रहा और आपको लग रहा है भैया ये तो धान दिया, जैसे कि हाइड्रोजन पे हम हुलू लुलू करेंगे, वो फिजिक्स में फेल हो रहा है। क्यों फेल हो रहा है? Eight megajoule is always smaller than thirty six megajoule, math है, वहाँ फेल हो रहा है। मार कंट्रीज पे पैसा लगाए, चाहे वो जर्मनी पैसा लगाए, चाहे वो यूएसए पैसा लगाए, चाहे यूरोप लगाए, चाहे इंडिया लगाए, मार बिलियंस ऑफ डॉलर लगा दे, वो यहाँ पे फेल हो रहा है, वो फेल हो ही जाएगा। समझना बस कितने देर में होता है, मतलब ऐसा ऐसा बात नहीं कि सब बेवकूफ़ी हम लोग पहली बार कर रहे हैं, कई बार कर चुके हैं, तो डिपेंड करता है कितना टाइम में लोग सीखेंगे। तो यही समझिए, और ये तीनों परत का अगर बैलेंस है तभी आप सर्वाइव और थ्राइव करते हैं, यानी कि आपका ग्रोथ होगा, देश जहां था वहां से आगे बढ़ पाएगा और क्वालिटी ऑफ लाइफ सबका धीरे धीरे बढ़ेगा। तो ये तीनों परत को दिमाग में आपको रखना पड़ेगा हमेशा। कोई भी चीज़ आपके सामने लाया जाए, सर ये दुनिया बदल देगा, वो तीनों लेयर पे आप थोड़ा थोड़ा सा ही टाइम लेके देखिए, आपका दिमाग खुद ही बता देगा सर क्या संभावना है। गारंटी नहीं दी जा सकती है लेकिन संभावना बहुत है, और लॉन्ग टर्म में गारंटी दे सकते हैं, शॉर्ट टर्म में नहीं दे, शॉर्ट टर्म में डिंक चिका होगा, लॉन्ग टर्म में लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा आपको ज़्यादा स्टेबिलिटी आएगी। तो अब बात करते हैं यहाँ पे कॉस्ट, पैसा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है विश, आप क्या चाहते हो। अब रहा बात यहाँ पे दो काउंटर फोर्स चलते हैं, यानी कि मार्केट फोर्सेस जिसे कह लीजिए। हमको क्या चाहिए? हमको फ्री में चाहिए, हमको ये हार्ड ड्राइव फ्री का चाहिए, मतलब हम टोकन पैसा देने को तैयार है, लेकिन इसका जितना दाम आ रहा है, जैसे आठ टेराबाइट का दाम देख रहे हैं, ट्वेंटी टू टेराबाइट का देख रहे हैं, अब तो गुस्सा लगने लगा, कब से हम लाइनस टेक टिप्स का देख रहे हैं twenty two terabyte hard drive, अभी तक हम खरीदने लायक नहीं हुए हैं, और इंडिया में तो दाम भी मत पूछिए, पागल जैसा हो गया। तो एक वो होता है कि हम बहुत कम पैसा देना चाहते हैं। अब रहा बात कंपनी का क्या है, कंपनी का है कि वो पैसा हमसे लेना चाहती है लेकिन कुछ देना नहीं चाहती उसके बदले। तो ये दो काउंटर फोर्सेस हैं कि हम बिना कुछ दिए सब कुछ लेना चाहते हैं, हम बिना कुछ दिए सब कुछ लेना चाहते हैं, राइट? काउंटर फोर्सेस है। ये दोनों के बीच में बैलेंस खोजना होता है। अब रहा बात की यहाँ पे सबसे बड़ा औजार बन जाता है सस्ता कर दो कोई चीज़ को, ठीक है। तो अब रहा बात सस्ता कर दो, ठीक है, सबको चाहिए, मतलब कंपनी के लिए भी फायदा होगा कि वो सस्ते में बना रहा है, ज़्यादा बेच पाएगा, और खरीदने वाले को फायदा होगा कि हम सस्ते में खरीद पा रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया, मार्केट ग्रोथ करेगा, बल्ले बल्ले। लेकिन करोगे कैसे, राइट? आपकी आपकी इच्छा है कि सस्ता कर दो हर चीज़ को, लेकिन कैसे कैसे करने के लिए दो रास्ता है। दो रास्ता में पहला रास्ता है टेक, technology बेटर करो, दूसरा रास्ता है चीप लेबर करो। अब चीप लेबर जो है बहुत आसान है, मतलब कि अगर आप एक लैपटॉप बनाना चाहते हो, ठीक है सर हमने लैपटॉप बनाना है, आपने क्या करोगे, पहले तो आपको इंजीनियरिंग को खर्च ही देने होंगे कि भैया आप इसका पीसीबी बनाओ, ये सब बनाओ, ठीक है, फिर उसके बाद आपने मशीन को जुड़ा दिया। लैपटॉप को असेंबली करने के लिए अब आपके पास दो ऑप्शन आएगा, या तो उसे ताइवान में जाओ या चाइना में जाके बोल दो भैया तुम लोग इसको असेंबल करके दे दो, जो इंसान करेगा, या तो वो हो गया चीप लेबर वाला, या तो आप उसके लिए मशीन डेवलप करो जो उसका पूरा असेंबली कर सके विदाउट ह्यूमन इंटरवेंशन। क्या ऐसा किया जा सकता है? आराम से कर सकते हैं। गाड़ी हम लोग असेंबल कर लेते हैं तो वो ऐसा बात नहीं कि नहीं कर सकते, लेकिन खर्चा होगा और मतलब दिमाग बहुत लगेगा। तो आपके पास चीप लेबर एक ऑप्शन आ जाता है। चीप लेबर जो है आसान बहुत है, लेकिन आउट ऑफ साइट होना चाहिए। यहाँ पे समझना बहुत ज़रूरी है। ये सबसे बड़ा आ, मतलब स्कैम समझ लीजिए एक तौर से हुआ था ट्वेंटियथ सेंचुरी का, यानी कि जब ग्लोबल ट्रेड खोला गया वर्ल्ड वॉर टू के बाद से, उसमें उम्मीद ये थी कि सबको पता था कि चीप लेबर का तो सिर्फ एक्सप्लॉइटेशन होगा, लेकिन उम्मीद ये था कि वो सब ग्रोथ करेंगे तो गाड़ी आगे बढ़ जाएगी। पता चला वैसा हो नहीं सकता। चाइना अभी आप लोग देख रहे होंगे road belt and road initiative में पैसा पानी की तरह बहा रहा है, ऐसा क्यों है? बात है चाइना के लोगों का पैसा हो गया, वो कमाने लगे, तो उनको जो सफरिंग कर रहे थे, जो वो चीप लेबर थे, वो चीप लेबर में रहना थोड़ी चाहिए। जैसे मान लीजिए मेरे पापा बहुत कम पैसे में काम कर रहे थे, वो कभी नहीं चाहेंगे ना कि मैं भी उसी हालत में रहूँ। लेकिन रहा बात कि अगर हम आगे बढ़ गए कि ठीक है अब हमको ज़्यादा पैसा चाहिए, आप मतलब दस रुपया घंटे पे हमसे खटा रहे थे, अब हमको सौ रुपया दीजिए, तो कंपनी तो बोल गई भैया चीप लेबर तो खत्म हो गया, तो अब वो दूसरी जगह चले जाएंगे। तो ये एक्सप्लॉइटेशन का वो बन गया है, हॉप स्पॉट बन गया है। यानी कि पहले चाइना में, अरे चाइना में हो गया, वहाँ पे दाम कम नहीं कर पा रहे, अब इंडिया में आ जाओ, आ, इंडिया में नहीं कर पा रहे बांग्लादेश चले जाओ, बांग्लादेश में नहीं कर पा रहे अफ्रीका में चले जाओ, बस कूद रहे हैं, ग्रोथ किसी को नहीं करने दे रहे हैं। तो ये समझना बहुत जरूरी है। चीप लेबर का ये तभी तक है जब तक आप कहीं धप्पा मार सकते हैं, नहीं तो एंड में आपको technology में ही आना पड़ेगा। फाइनल सोल्यूशन हमेशा technology ही होता है, लेकिन चीप लेबर जो है शॉर्टकट मार देता है। और ये चाइनीज लोगों का हालत है, मजाक मैं नहीं कर रहा हूँ, ये उनका बिल्डिंग जहाँ पे फॉक्सकॉन वाले में जहाँ वो बना रहे थे, इतना क्रूअल हालत था कि मतलब इसका विकीपीडिया पे एक पेज है, इसमें कितने लोग सुसाइड करते हैं रेगुलरली। बिल्डिंग में जाली लगाया गया कि लोग कूद जाते हैं पगला के, रेगुलरली जाली लगाया गया रेगुलरली, ये बोला ना नो मोर आई स्लेव। मतलब आप सोचोगे ना कि अरे आईफोन बना रहा है क्या पैसा होगा, कुछ नहीं, चिल्लड़ छुट्टा कुछ नहीं। और आईफोन मतलब एप्पल के पास दो ऑप्शन था, या तो वो इंजीनियरिंग पे मेहनत करके ठीक है सर हम सारे ह्यूमंस को कम कर देते, मतलब कि पाँच हज़ार लोग लग रहे हैं उसके जगह पे पचास हाई क्वालिटी लोग को रखते हैं, सैलरी कम लगेगी लेकिन थोड़ा सा हमको technology पे दिमाग लगाना पड़ेगा। लेकिन या तो दूसरा करें, बाहर कर दो। अमेरिका में कोई नहीं देखेगा, बाहर कर दो। इंडिया में जैसे आप और हम खाना के लिए उतना हाइक तबा नहीं करेंगे, क्यों? देख रहे हैं फार्मर कौन है। लेकिन अगर आप उस देश में जहाँ खाना बाहर से आ रहा है, तब आप खाना का दाम में बहुत धांधली हो रहा है, आपको उतना फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब ये खाना कुछ ज़्यादा ही सस्ता आ रहा है। कैसे सस्ता आ रहा है? अच्छा ज़रूरत से ज़्यादा ये कर रहे हैं, क्या बोलते हैं, मतलब किसान के लिए ले रहे हैं। और आपको अगर लग रहा है ना कि इंडिया में हम लोग नहीं ले, उससे दस गुना बुरा होता है अगर हमारा बाहर से आता। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। जब तक थोड़ा सा भी है, क्योंकि हमारे न्यूज़ में आ जाता है कि अगर फार्मर्स की बात नहीं सुनी गई तो खाना महंगा जाता है। हमारे न्यूज़ में थोड़ा सा समझ ब्रेक लगा के रखा हुआ है, क्योंकि एक इकोसिस्टम है, इकोसिस्टम से बाहर कूद गए बैंड बज जाएगी। तो वही समझिए। तो टेक पे सबको क्यों नहीं कूद जाता? ठीक है, सबको पता है इस ये मतलब आप लेबर में जो कूद रहे हो, it's again this is not a good look, but तो वही क्यों कर रहे हैं? हर कंपनी घूम फिर के वही क्यों कर रहा है कि अच्छा चाइना में सब नहीं हो रहा, अच्छा इंडिया में जुगाड़ करने की कोशिश करो, अच्छा इंडिया में नहीं हो रहा बांग्लादेश में करो, बांग्लादेश में नहीं हो रहा श्रीलंका में करो, श्रीलंका में नहीं हो रहा है साउथ अफ्रीका में करो। भैया आप technology में क्यों नहीं जा रहे? जब दो रास्ता है, एक रास्ता पे आप कूद रहे हैं वो शॉर्ट टर्म ही काम कर रहा है, तो आप लॉन्ग टर्म रास्ता क्यों नहीं कर रहे हो? क्योंकि यहाँ technology के लिए आपको थोड़ा फेथ चाहिए। फेथ का सबसे आ, मतलब वो जो line must go up equals anti faith. Faith के लिए कि नहीं, थोड़ा आप भी रहिए हम भी रहेंगे, सब रहे तभी चल सकता है। तो फेथ के लिए क्यों आ, तो अब रहा बात कि हम लोग खुद का क्यों नहीं कर लेते? जाए सबके पास इंडिया में एंड में सवाल यही आता कि हम लोग खुद का क्यों नहीं कर लेते? उसके लिए बॉल्स टू फील चाहिए। यानी कि इस मामले में अमेरिका बहुत अच्छा था, इसीलिए अमेरिका चांद तक पहुंचा कि हम ट्राई करते ना, अरे से फेल हो जाओगे, अरे होंगे ना, होंगे, आगे बढ़ेंगे। वो कर पाने का जिगर जो लोग रखते हैं वही आगे बढ़ते हैं। यूरोप का मतलब जो समझिए वर्ल्ड वॉर चल रहा था, उस दरमियान क्या क्या डेवलपमेंट हुआ है technology के मामले में, हैरान करने वाला है। यूके अमेरिका को कैसे, अमेरिका से कैसे ये लिया, एक अटैची भेजा, मतलब बड़ा सा अलमीरा, वो अलमीरा खुद गूगल कीजिए उसमें क्या भेजा गया था। पूरा शिप आर्माडा लगा के भेजा गया कि वो सबसे एक्सपेंसिव बॉक्स है अभी तक जो अमेरिका के कोस्ट पे गया है। उसका वैल्यू बहुत ज़्यादा क्या था उसके अंदर, patents, secrets, military secrets, radar का सीक्रेट, बहुत सारा ऐसा सीक्रेट्स उस टाइम के हिसाब से जो आज दुनिया चला रहा है। तो उस टाइम उस बोट से भेजा गया था इतना बड़ा बक्सा में, वो कैसे आ गया? बॉल्स टू फेल, ऑप्शन नहीं है। अभी आप देख लीजिए यूक्रेन कहाँ से कहाँ पहुंच गया। दो साल पहले यूक्रेन के बारे में, अरे यूक्रेन का तो तीन दिन में टिकट कट जाएगा, अभी वो तीन साल से टिका हुआ, और अब क्या हो गया महाराज, वो अपना जेट इंजन बना के, अपना क्रूज मिसाइल, जो सस्ता क्रूज मिसाइल बना के सौ सौ रशिया के अंदर घुसा के रशिया को फोड़ रहे हैं। भाई इतना बड़ा बूम कर दे रहे हैं कि वहां पे ये रिक्टर स्केल में डिटेक्ट हो जा रहा है, दूसरे देश डिटेक्ट कर सर सही में कुछ बड़ा फोड़ा है क्या, अरे कोई न्यू क्यूब तो नहीं फोड़ दिया, क्योंकि रिक्टर स्केल में अर्थक्वेक आ रहा है, इतना कैसे बना लिया? बॉल्स टू फेल, उनके पास ऑप्शन नहीं था भैया, बना के देखो, होता है तो होता है, नहीं होता नहीं होता, बॉल्स टू फेल चाहिए। वहीं पे आप इसको देख लीजिए, इसराइल को देख लीजिए, इसराइल इकलौती कंट्री है जो छाती पीट के कहती है हम टैंक बोले बनाएंगे, बना दिए, on time, actually before time, under budget. America बोलता भैया हमें सिखाओ, ये हमसे तो बजट कंट्रोल नहीं होता। वो बॉल्स टू फेल चाहिए, आपको रिस्क लेना होगा और फेल होने का जिगर चाहिए। इंडिया क्यों नहीं कर पाया? इंडिया सीधे, इंडिया आजाद हुआ है, ठीक है, पचहत्तर साल पहले की बात हो रही है, इंडिया आजाद हुआ है, बल्ले बल्ले। इंडिया को एयरफोर्स चाहिए, अति बल्ले बल्ले। एयरफोर्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट निकाला, बल्ले बल्ले। उसमें मार्क टू मांग रहे थे, सर उड़ना सीखो, मार्क टू मत मांगो, उड़ना सीखो, उड़ सकते हो कि नहीं, तो भी दे दिया गया। मारुत बनाया गया, प्लेन बना, ये अपना नहीं था वो, मतलब प्लेन का चैसी अपना था, इंजन दूसरे का था, ऑब्वियसली इंजन दूसरे का होगा। मुंह खोल के मांग ले तो भैया मार्क टू दो, सेवेंटी फाइव ईयर्स पहले, अभी देश में खाना नहीं है, पानी नहीं है और आपको सीधे मार्क टू चाहिए। पता नहीं कहाँ से मुंह खोल के हम लोग मांगते हैं इंडिया में हमेशा कि ये चाहिए। इट्स लाइक बनाओ, <laughs> चाहिए क्या। और उसमें देखे रशिया देख लिया कि अरे रशिया नहीं सोवियत यूनियन की, अरे अमेरिका में मान लो ये अमेरिका बुद्धि इसको देना शुरू कर दिया, आगे बढ़ जाएगा, हम बुद्धि ये अगर नहीं दिए तो ये लोग बनाना शुरू करें, आगे बढ़ जाएगा। दोनों को लिखा कि भैया अमेरिका ये इंडिया तो कल को आगे बढ़ सकता है। तो रशिया क्या बोला, एक काम करो सस्ता फ्लाइंग कॉफिन बेच दो। अब मैं नहीं कह रहा हूँ फ्लाइंग कॉफिन जो हमें मिला था, इंडियन एयरफोर्स का उसका क्लेम है, it's classified as flying coffin. हम लोग कबाड़ बेच दिया, हम लोग अपना मारुत को त्याग दिए। वही बॉल्स टू फेल। हम लोग अरे मार्क टू नहीं अचीव कर पा रहा है, अरे कैसे अचीव कर लेगा, कैसे अचीव कर लेगा, आप एक्सपेक्ट क्यों कर रहे हो कि वो एक बार में कर लेगा। रेलवे में इंजीनियरिंग फर्म जाती है, सर हम बनाते होंगे, अच्छा हमको पहले सेफ्टी डेटा दो बीस साल का। बॉल्स टू फेल, बॉल्स नहीं है, गोल गोल घूमते रहिएगा। टेक इसीलिए बनता है। टेक जहां पे हमारी बैंड बजा दी गई, जैसे कि इंडिया क्यों नाविक सिस्टम बनाना शुरू करा, अमेरिका ने हमें थप्पड़ मारा, बहुत अच्छा दोस्त हमारा, थप्पड़ मारा कारगिल वॉर में कि देखो तुम्हारा हम जीपीएस बंद कर दे, कभी भी मिलिट्री technology दूसरे पे नहीं चलते हैं, थप्पड़ मारा, हम लोग सीख गए, देखे कितना अच्छा दोस्त था, अब अपना नाविक बनाए। अब देखिए वही सोवियत यूनियन थप्पड़ नहीं मारा, कबाड़ दे दिया हम लोग को, लो बेटा कबाड़। हम लोग कभी एयरलाइंस डेवलप नहीं हुआ, हम लोग गोल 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 घूम रहे हैं। तो ये culture must play the long game, मतलब कि आज नहीं, आज हम जो नींव लगा रहे हैं वो आज नहीं चलेगा, वो बीस साल बाद चलेगा। वो जो लॉन्ग गेम खेल पाता है वही चल पाता है, और जो देश या जो कल्चर रिस्क से भागता है वो मारा जाता है। शुद्ध भाषा में, दाएं बाएं नहीं, ऊपर नहीं, नीचे नहीं, शुद्ध मारा जाता है, एकदम शुद्ध। इसमें डिस्कशन नहीं की जाती, इसमें पॉलिटिक्स नहीं होता, ये शुद्ध बात है। आप बोलते हैं ना कि इस लाइफ का सबसे बड़ा मजाक ये होता है कि जो सेफ्टी के पीछे भागते हैं वही सबसे गंदा पिटते हैं। हर कोई बोला हमको सरकारी नौकरी चाहिए, देश ही खत्म हो गया। प्रूफ चाहिए, जाइए अपने, हम इंडिया के बगल में बहुत सारे देश हैं, जाइए, चाहे पाकिस्तान में जाइए, चाहे इधर जाइए, जाइए। तो कॉन्टेक्स्ट वही होता है, जिनके पास बॉल टू फेल है वो आगे बढ़ पाएंगे, जिनके पास नहीं है वो चीप लेबर खोजेंगे, चीप लेबर खोजेंगे, सब मारे जाएंगे। तो ये समझिए, ये दो फोर्सेस को हमें बैलेंस करना होता है, और लंबा गेम इसे सेफली बैलेंस करने देता है कि ठीक है हम technology बनाते हैं ना, अरे आज का गाड़ी दाम नहीं सस्ता हो, कल सस्ता हो जाएगा, टेंशन मत लीजिए, लंबा गेम खेलते हैं। अब आते हैं Mass Production पे। तो Mass Production ये सबसे बड़ा गिफ्ट था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का। ये एक्चुअली हर चीज़ को डर्ट चीप कर दिया, यानी कि एक टाइम पे गाड़ी आर्टिजनल प्रोडक्ट थे, यानी कि हाथ से बनाया जा रहा है, गाड़ी है, एक एक गाड़ी पे मेहनत लग रहा है और बहुत महंगा होता था। घड़ी, ओए होए, घड़ी मतलब लग्जरी की बात होती थी। और ये सब मतलब आप इंडिया के आज़ादी के टाइम में बात करें, मतलब आप लोग के दादा होंगे अगर मान लीजिए नाइनटीन नाइन्टी फाइव के, वो बताएंगे घड़ी बड़ी बात होती थी। घड़ी जो लोग पहनते थे, अरे महाराज, ऐसी बात नहीं घड़ी उस टाइम नहीं था, था बहुत सारा था। आ, मतलब ये <laughs> वर्ल्ड वार में तो Mass Production करने लगे थे घड़ी का, तो घड़ी आने लगा था, इंडिया समय भी आने लगा था। कैसे? Mass Production से।
और उससे पहले अगर आप घड़ी लें, यानी कि मान लीजिए अराउंड 100 या 150 साल पहले घड़ी है तब भी था, लेकिन तब वाओ रॉयल्टी लोग घड़ी लेते थे, इट्स लाइक वो। तो ऐसा कैसा हो गया कि भैया घड़ी खरीद के फेंक दे रहे हैं, यहाँ पे एक तो घड़ी रखा हुआ है, कैसे हो गया? Mass Production से। तो Mass Production किसी भी चीज़ पे अगर पड़ जाता है कि हमको इसको मास प्रोड्यूस करना है, वो सस्ता कर देगा, डर्ट चीप कर देगा। यहाँ पे वही समझिए। लेकिन इसका एक पेनल्टी आता है। इसका पेनल्टी आता है कि आपको एडवांस में पता होना चाहिए कि क्या चीज़ का ज़रूरत है। यानी कि आप तुक्का लेते हो, जैसे कि आप टोयोटा के पास जाते हो, टोयोटा जी हमको एक गाड़ी बनाना है, ठीक है, वो फैक्ट्री बनाने का डिज़ाइन करेंगे या कोई फैक्ट्री है तो उसको रिकन्फिगर करेंगे। वो पहले कर रहे हैं, सारा इन्वेस्टमेंट वो पहले डाल रहे हैं कि हम ये करेंगे, उम्मीद करते हैं कि जैसे मान लीजिए उनका मिनिमम होगा, सर इतना हम जो खर्चा कर रहे हैं 6 लाख गाड़ी बेच देंगे, बल्ले बल्ले हो जाएंगे। और उनका होगा सर 5 लाख से तो ऊपर ही बेचना पड़ेगा, नहीं तो हमारा नुकसान हो जाएगा। तो वो पूरा गेस करेंगे, सब इंजीनियर्स को लाया जाएगा, सारे बोला जाएगा भैया आप देखो क्या कर सकते हैं इसमें। फिर सारे एनालिस्ट को लाया जाएगा, क्या लगता है मार्केट इतना अभी 6 लाख गाड़ी के लिए भूखा है कि नहीं, 6 से कितना ऊपर हम लोग जा सकते हैं या कितना मिनिमम जा सकते हैं, कितना टाइम में हम लोग का ये हो सकता है, तो सारा का हिसाब लगाया जाएगा। आपको ये एडवांस में पता होना चाहिए, नहीं तो भगवान भरोसे। और ये होता है बड़ी-बड़ी कंपनी में होता है कि वो फैक्ट्री लगाए, चलाए और बोल गया, जैसे कि टाटा का नैनो के साथ हुआ, सब चीज़ सही चल रहा था, लेकिन पॉलिटिक्स उसमें घुस गया और फैक्ट्री को ज़बरदस्त बना बनाया फैक्ट्री जो ज़मीन को कई साल पहले बेचा गया उसके पीछे लड़ाई झगड़ा करके उसे वहाँ से फंसा। अब उसको निकाल के वो ये इधर लाए, क्या बोलते हैं आपका, कहाँ लाए, गुजरात में लाए। अब प्रॉब्लम ये होता कि 1 लाख इन हैंड होना था उसका दाम, वो कर ही नहीं पा रहे थे, उतना जो खर्चा उठाना पड़ा वो रिकवर नहीं कर, तो ये कर दिया कि 1 लाख फैक्ट्री प्राइस, ये शोरूम प्राइस है, लेकिन जब आप रोड पे लाओगे तो एक लाख पचास बीस हो जाएगा, वहाँ पे वो फेल हो गया। तो कॉन्टेक्स्ट वही था कि आपको एडवांस में गेम खेलना है, आज का नहीं आप सोच सकते हो, आपको कल आगे का सोचना है कि सर हम बना तो रहे हैं लेकिन मार्केट में कैसा होगा। जैसे कि मान लीजिए आप सोचो हम गाड़ी बना रहे हैं ना, बहुत डिमांड होगा, ठीक है बहुत बढ़िया, आप श्योर हो कि दूसरी कोई कंपनी उतारने वाली नहीं है? जब लोग देखते हैं बहुत सारी कंपनी दूसरे कंपनी को स्टडी करते, कारण वही है, आप जो कर रहे हो ठीक है बल्ले बल्ले, लेकिन दूसरा अगर फ्लड कर दी मार्केट को, जैसे इंडिया में मान लो कोई इलेक्ट्रिक गाड़ी बनाता है, ठीक है बल्ले बल्ले, लेकिन कल को धड़धड़ा के चाइनीज मार्केट उसको फ्लड कर देता है, वो तो बना बनाया उसका खत्म हो जाएगा। तो ये सब समझना बहुत ज़रूरी है कि एडवांस में आपको कर, ये करना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक वेक्टर आता है बुरा वाला, बुरा क्योंकि ये तो ठीक है, वो तो रिस्क है, हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड वाला गैम्बल है, लेकिन दूसरा आता है कंट्रोल डिमांड करने लग जाते हैं लोग कि हम ही ना कंट्रोल करते हैं। जैसे आईफोन देखिए कभी भी अपने ऐड में किसी दूसरे फ़ोन के बारे में बात ही नहीं करता, दूसरा कंपटीशन है ही नहीं, वो हमेशा अपने आप को ऐसा बना रहे हैं ना कि आपको ज़रूरत है, नहीं तो आप गरीब हो। तो वो जो कर देते हैं वो सेफ गार्डिंग कर रहे हैं कि उनका इन्वेस्टमेंट पे कि सर लोग खरीदेंगे ही, ये आईफोन है खरीदोगे ही, कितना भी है तो वो करोगे खरीदोगे ही। तो ये जो है हर कंपनी चाहती है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आईफोन कर रहा है, चाहता तो पिक्सल भी वही है, चाहता तो सैमसंग भी वही है, चाहता तो नथिंग फ़ोन भी वही है, चाहता सब कंपनी वही है, लेकिन कर पाना मुश्किल है।
तो कॉन्टेक्स्ट वाइज यहाँ पे आप वॉइस देख लीजिए कि चूँकि वो रिस्क है कि लॉन्ग टर्म आगे का आपको तुक्का लगाना है, आपको ऐसा करना पड़ेगा कि मार्केट में कोई और है ही नहीं, हम ही हैं। मतलब जैसे आप लोगों को अभी पता नहीं कि रोलेक्स गरीब लोगों की घड़ी होती थी, सिंपल घड़ी थी। जैसे आप आज बोलोगे ना कि टाइटन का घड़ी, वो रोलेक्स था। रोलेक्स धीरे जब ये क्रिस क्वार्ट्स का ये हुआ, क्राइसिस हुआ, क्वार्ट्स क्राइसिस जिसे कहते हैं, जब ये क्रिस्टल बनने लगे, डिजिटल घड़ी आने लगे, तो उन्होंने पिविट किया। तब पिविट किया कि it's a luxury, मतलब क्या बोलते हैं, मेन ज्वेलरी के तौर पे पिविट किया, तब जाके वो इतना महँगा हो गया। लोगों को तो पता ही नहीं है कि कुछ साल पहले तक लोगों के पास है रोलेक्स पड़ा हुआ है, हाँ कोई बड़ी बात नहीं है। लाइक भैया जैसे आज आप, आज आप और हमारे पास टाइटन पड़ा रहेगा, तो वही है। अब रहा बात की इसमें इम्प्रूवमेंट जो है, अ, जो आया, जितना भी Mass Production हुआ, ये हमारा क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव कर दिया। आप और हम लोग उतना सोचते नहीं कि साबुन एक लग्जरी होती थी, साबुन बड़ी बात होती थी। दूरदर्शन में आता था कि साबुन नहीं हो तो कैसे हाथ धोएँ, आप लोग बताओ क्या ऐसे लिखते हैं, सब दूरदर्शन में देखे हैं, जितने लोग दूरदर्शन देखे सब में बताया जाता था कि अगर आपके पास साबुन नहीं है तो कैसे धोएँ। आज आप, आप और हम नहीं सोचते, आज तो हम लोग सैनिटाइजर का फ्लेवर सही नहीं आ रहा है। तो समझिए ये सब Mass Production की तोहफा है कि वो सारा समझ सके। अब इसमें पेनल्टी क्या है? पेनल्टी है कि ये इन्वायरमेंटल इंपैक्ट बहुत गंदा करता है, यानी कि सस्ता कपड़ा चाहिए, ठीक है सर, सस्ता कपड़ा चाहिए, ठीक है बना दे। अब पेनल्टी क्या है? पेनल्टी है कि उससे जो पानी निकलेगा, उसमें जो वेस्ट होगा, वो फिल्टर अगर आप नहीं करते हैं, उसे अ, मतलब क्या बोले, अ, शुद्ध भाषा में समझ लीजिए कि उसे डी न्यूट्रलाइज न्यूट्रलाइज नहीं करते हैं, वो आपका अंडरग्राउंड वाटर रिजर्वायर को कंटेमिनेट कर देगा, नदी में जाकर नदी को स्टरलाइज कर देगा, वो स्वाहा मंगला कर देगा। वो इतना गंदा है कि इसीलिए यूरोप का सारा कपड़ा चाइना से आने लगा। यूरोप में जैसे जैसे वो रेगुलेशंस लगाए गए कि नदी में पॉइजन नहीं डालना है, वो बोले या तो technology सॉल्व करो या तो एक काम करो चाइना में भेज दो, चाइना फिर अंडरग्राउंड कंटामिनेट, फिर चाइना में इतना हो गया कि अब उन खाना तो उगाना है ना सर, खाना कैसे उगाओगे अगर पानी कंटामिनेटेड हो गया, तो वो एक पॉइंट हो गया, फिर वो बांग्लादेश को भेज दो। थैंकफुली इंडिया थोड़ा सा मतलब हम लोग पूरा तो उतना अच्छा भी नहीं है, लेकिन पूरा फिसले भी नहीं है, चाइना सब फिसले नहीं हम लोग कि नहीं भाई पानी को बहाने दो, नहीं आपको लग रहा है कि अभी गंगा वंगा खराब है, बहुत ज़्यादा खराब हो सकता था, हम लोग मतलब थोड़ा सा ब्रेक लगाए। तो ये इसका साइड इफेक्ट है कि आपका Mass Production जो है बहुत क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव कर देता है बल्ले बल्ले, लेकिन इन्वायरमेंट की वो ले लेता है। तो रहा बात कि वहाँ पे कैसे ब्रेक लगाएँ, वो है आपका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो मार्जिन प्रायोरिटी नहीं बनना चाहिए। प्रॉफिट मार्जिन जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, यानी कि मैं 10 लगा रहा हूँ, 10 के बाद मुझे अगर 15 वापस आ रहा है मैं खुश हूँ, 10 के बाद 12 आ रहा है, अभी भी आप करोड़ों की बात कर रहे हो, समझ रहे हैं आप, वो जो परसेंटेज जो मैं बताया वो अभी भी बहुत है, लेकिन कंपनी अंदर नहीं आ रहा यार थोड़ा और चाहिए, इसीलिए कंपनी दूसरी जगह कूदने लगती है। तो वो डिपेंड करता है, जैसे कि मान लीजिए कोई इंडियन कंपनी है कि यार हम ना एक काम करते हैं, इतना भी प्रॉफिट के पीछे नहीं भागते हैं, अपना ही देश है, अपना ही देश में प्रोडक्शन करते हैं, और मान लीजिए ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री सपोर्ट कर देती है कि यार मतलब वहाँ से लाने का, सस्ता कपड़ा लाने में लाने में ही हमारा लॉस हो जा रहा है, तो वो कर सकते हैं, ठीक है इंडिया में हम रखते हैं लेकिन इंडिया का पानी फिल्टर कर देते हैं, मतलब कि जो उनका वेस्ट वाटर है उसे ट्रीट कर देते हैं, तो वो प्रायोरिटी की बात हो जाती है। ऐसा मैं एकदम क्लियर कर देना, ऐसा नहीं है कि वो Mass Production होगा तो कचरा ही बनेगा, बनेगा लेकिन उसे सॉल्व भी कर सकते हैं। वो प्रायोरिटी पे है, वो कंपनी वालों की प्रायोरिटी पे है कि वो क्या डिसाइड करते हैं, और कल्चर के तौर पे, क्योंकि कल्चर अगर है कि प्रॉफिट चाहिए, प्रॉफिट चाहिए, प्रॉफिट चाहिए, या सस्ता चाहिए और सस्ता चाहिए और सस्ता चाहिए, तब नहीं होगा।
अब वहीं पे समझिए, यहाँ पे सबसे बड़ा डेंजरस जो हमें बिगाड़ा जाता है वो होता है कि वेस्टफुल हमें बना दिया जाता है। जैसे कि ये आ, मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स के मामले में सबसे सिंपल था कि भैया चला तो चला, नहीं चला तो फेंक देना। अब रहा बात कि कंपनी चाहती है वैसा, ऐसा क्यों आप और खरीदोगे, वो सीधे पहुँच गया कि आपका डिमांड कंट्रोल करते थे। जैसे कि मान लीजिए आप ट्यूब बना रहे हो, ठीक है, बल्ले बल्ले, वो ट्यूब चलेगा ही नहीं पाँच पाँच साल चलेगा ही नहीं। यानी इसका क्या मतलब है, आपको खरीदना ही पड़ेगा, राइट। ये तो फिक्स कर दिया आपने डिमांड, आप खरीदना ही पड़ेगा। वहीं पे बात है कि वो आपको फैशन से करें, वो मान लीजिए पाँच साल है, वो कोशिश पूरा करेंगे कि आप तीन साल में ही बदलो। ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि खराब हुआ, जैसे मान लीजिए आपका ट्यूब खराब हुआ तब आप उसे फेंके तो आपको या दिमाग में वो कड़वा हो जाएगा, भैया ये फिलिप्स का ट्यूब तो कचरा निकला। लेकिन मान लीजिए अगर आपको डिज़ाइन से ये नया मॉडल है, ये नया हुला लला है, वैसे करके आपको तीन में बदल दिए, आपके नज़र में पॉजिटिवली आएगा कि भैया ठीक है नया आया था हमने नया लगा दिया, लेकिन आपने कचरा वेस्टफुल हो गया। आप यहीं पे हमारे हाथ से कंट्रोल चला जाता है, जहाँ हम लोग वेस्टफुल होने का आदत में गए। जैसे कि लीची लाइट्स जो आते थे दीपावली सब में लगाने वाला, चलता था सालों साल भर, और उसमें होता था कि अगर कोई फ्यूज होता था बल्ब फोड़ के उसको पिला से कस देते थे। आजकल लीची लाइट ही फेंक देते हैं। तो ये जैसी वेस्टफुल बनते हैं ना, ये हमारा एक साइकिल क्रिएट करता है जिसे कहते हैं चीप जंक, यानी कि हर चीज़ कबाड़ हो जाता है। सिंपल एग्जांपल देते हैं, आज के टाइम में keyboard, majority keyboard double shot नहीं है। डबल शॉट मतलब ये जो लेजेंड है वो दूसरे प्लास्टिक का हो और केसिंग दूसरे प्लास्टिक का, तो वो कभी मिटता नहीं है। ये हम लोग 1980 में था, तो क्यों 1980 में था, अभी क्यों नहीं है? 1980 में कंप्यूटर बहुत महँगा होता था, तो चीप चीज़ उसमें नहीं डालते थे, उसमें आपको जूता मारेगा भैया आठ हज़ार डॉलर का आपका ये है, हाँ उस टाइम में उतना महँगा होता था, आठ हज़ार डॉलर का आपका मॉडल आई बी एम है और उस पर आप हमको सस्ता कीबोर्ड दोगे, जूता उतार के मारेंगे, तो वो कर दिया। लेकिन रहा बात की हम लोग को वेस्टफुल करने का आदत किया कि मॉडल शुरू शुरू के मॉडल में धीरे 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 करके बदलते गए, फिर आदत हो गया अरे यार बदल दो, तो वहाँ पे सस्ता चीज़ आने लगा और सस्ता आने लगा और सस्ता आने लगा। अब तो लोगों का <laughs> मिट जाता, अंक मिट जाता, मतलब आपको अब खर्चा करना पड़ेगा। जैसे मेरा कीबोर्ड डबल शॉट है दस हज़ार लगा, तो वही समझ आए, कल्चर वेस्टफुल अगर हो गया तो वो साइकिल में फंस जाएँगे और साइकिल का आउटपुट होगा सब चीज़ कबाड़ हो जाएगा। मतलब आप पैसा दे के भी ऐसा चीज़ नहीं खरीद पाओगे कि भैया ये बीस साल चलने वाला है, होगा ही नहीं। और वही समझिए, क्वालिटी लॉन्ग टर्म में खो जाता है और उसके बाद इसको पैसा दे के क्वालिटी खरीदना बहुत मुश्किल है। जैसे कि सिंपल ये जर्मन इंजीनियरिंग जो थी उनकी मशीन शॉप से आती थी, स्विस मशीन शॉप जो बनते थे उससे जो प्रोडक्ट बना, और अमेरिकन भी कंपनी थी, वो भयानक होता था कि भैया उनका मशीन जो होता था आप एक बार खरीद लिए, बहुत महँगा होता था, एक बार खरीद लिए, सोचना नहीं है सर, सोचना ही नहीं, उसे अभी तक चला रहे हैं लोग, बाय द वे मजाक नहीं कर रहा हूँ, 1970 में बना हुआ अभी तक चला रहे हैं, उसे रिपेयर करते जा रहे हैं, चलता रह रहा है, एकदम सॉलिड प्रिसाइज मशीन है। उसके यहाँ चीप चाइनीज फ्लड करने लगे, उन सारे लोगों को खरीदना लोग छोड़ दिए। अब अब जा रहे हैं कि भैया हमको वापस दो, ये बाहर तीन चीज तीन चीज मशीन खरीदना पड़ रहा है, नहीं कंपनी तो बैठ गई कब की। तो समझना बहुत ज़रूरी है, क्वालिटी लॉस हो जाता है लॉन्ग टर्म में, तो अगर वेस्टफुल बने पेनल्टी बहुत भारी पड़ेगा। तो वही समझिए, क्वालिटी जो है वो हमें संभालना पड़ेगा और इसी को क्वालिटी को अगर हम लोग को वैल्यू नहीं करेंगे हमें ही रोना पड़ेगा। तो ये Mass Production का बेनिफिट भी है, साइड इफेक्ट है, यहाँ पे भी दो चीज़ हो गया।
अब बात करते हैं Competition का। Competition एक बहुत अच्छा आउटकम है कैपिटलिज्म का। ये एक सेल्फ करेक्टिंग मैकेनिज्म है, यानी कि जैसे आप साइकिल चलाते हो ना, आप साइकिल तेज चलाते हो साइकिल खुद ब खुद सीधा हो जाता है, वो सेल्फ करेक्टिंग है। वैसे ही समझिए Competition सेल्फ करेक्टिंग है, यानी कि जितने लोग प्लेयर गेम घुसेंगे उतना ज़्यादा ऑप्शंस आएंगे, उतना ज़्यादा ऑप्शन आ जाएगा, तो वहाँ पे कैसे आप चलोगे। जैसे मान लीजिए इतने सारे प्लेयर घुस गए, वहाँ पे कैसे आप कम्पीट करोगे, वहाँ पे Competition आएगा इफिशियंसी पे, यानी कि कम से कम मतलब खर्चा करके, इफिशियंसी का सीधा मतलब है कम से कम खर्चा करके ज़्यादा से ज़्यादा काम करना। और वो आप हमेशा चाहोगे, आप हमेशा जैसे मान लीजिए कि एक वाटर प्लांट है, वो डिसैलिनेशन कर रहा है, वो डिसैलिनेशन कर रहा है आपका मतलब वो मोनोपोली है, तो वो सत्तर किलो मतलब सत्तर यूनिट बिजली में एक टन पानी निकाल रहा है समुद्र से, ठीक है, आपको देना ही पड़ेगा, ऑप्शन क्या है। लेकिन अब ऑप्शन आ गया, जैसे वो साउथ अफ-, ये मान लीजिए यूएई जो है, अब वहाँ पे इसराइल आ जाता है, इसराइल बोलता है हम आरओ करेंगे, आरओ अब घटा देता है दाम आपका कि भैया हम आपका पानी साफ कर देंगे, सिर्फ तीन यूनिट में पर टन निकाल देंगे, आरओ में उतना एनर्जी गैप आता है। तब Competition आ गया ना, अब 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 उनको भी मेहनत करना होगी, अच्छा इसमें हम एक और स्टेज डाल देते हैं और एफिशिएंट करते हैं, उसमें ये करते हैं, अच्छा हमारा फ्लो रेट ज़्यादा हो जाता है। तो Competition खुद ब खुद इफिशियंसी को बढ़ावा देता है, खुद ब खुद आ, हम लोग को मतलब आगे ले जाता है। अब रहा बात कि जब इस मार्केट में आते हैं तो ये थोड़ा थकाने वाला सिचुएशन है कि हर टाइम आप कम्पीट करो, अच्छी से अच्छी कंपनी हो, चाहे कितना भी बवाल हो, कितना भी भयानक हो, कभी ऐसा नहीं हो कि हर टाइम उन्हीं के पास सबसे ग्रेट आइडिया हो। चाहे आप फोर्ड ले लो, चाहे टोयोटा ले लो, आराम से हो सकता है कि फोर्ड और टोयोटा आराम से गरिया रहे हैं कि भैया टेस्ला कहाँ से घुस गया बीच में, कहाँ से ये आ गया। सोचिए, फोर्ड एक का दादाजी, टोयोटा दूसरे का दादाजी, हुंडई ले लीजिए तीसरे का दादाजी, मारुति ले लीजिए इंडिया का दादाजी, कहाँ से ये आ गया टेस्ला कि भैया सबको टेस्ला के पीछे भाग रहे हैं। ऐसा कैसे होगा? ये हमेशा होगा Competition में। लेकिन अब रहा बात की कंपनी को तो गुस्सा लगे ना कि भैया ये क्या बात हो गया, हम इतना मेहनत करके आए हैं और तो ये कोई नया आइडिया ले लिया। तो यहाँ पे हर कंपनी ये कोशिश करती है कि वो मोनोपोली बनाए। मोनोपोली की यानी मार्केट हमारा है, ये हमारा है, आपको टेंशन नहीं ले, ये हमारा है। वो क्यों बनाना चाहते हैं? ताकि वो रिलैक्स कर सके, उनको लोड नहीं लेना। जैसे कि अभी एनवीडिया ऑलमोस्ट ये चला गया है, आपका मोनोपोली लेवल पे चला गया, यानी 88% ग्राफिक्स कार्ड इसी के चल रहे हैं। तो उसका क्या मतलब है? यानी कि अभी जैसे 4000 है, वो कल को 5000 है, तो दाम बढ़ा देंगे। जाओगे किसके पास? अब बोलेंगे ऐसा क्यों ना, दूसरे में क्यों नहीं जा सकते? दूसरा इतना कम है कि उसमें मोमेंटम नहीं है, यानी कि उसके लिए डेवलपर्स नहीं काम कर रहे हैं, डेवलपर्स नहीं काम कर रहे तो ये नहीं बन रहा है उसका, आ, मतलब जैसे एनवीडिया का कूड़ा के चलते वो सक्सेसफुल है। अब वो कूड़ा मतलब उसका अल्टरनेटिव है, ये आपका इंटेल में भी है, आर्क में, और आपका इसमें भी है, एएमडी में, बस उसे लोग यूज नहीं करते क्योंकि वो मेजॉरिटी नहीं है, लोग इसे यूज नहीं करते, उस पर और सपोर्ट नहीं रहता, वो और कमज़ोर पड़ जाता है, एक साइकिल बद से बदतर कर देता है। अब इसका मतलब होता है कि एनवीडिया कितना भी चार्ज करे, उसके ग्राफिक्स कार्ड कितना भी हल्का हो, आप खरीदोगे ही, करोगे क्या? तो ये हर कंपनी चाहती है, चाहे ये एप्पल हो, सैमसंग हो, नोकिया हो, हर कंपनी चाहती है कि वो मोनोपोली लेवल पे पहुंच जाए जहाँ पे उसे टेंशन लेना ही नहीं। सर हम हैं काफ़ी हैं, मतलब हम हम हैं, बाकी सब कम है।
वो चल जाए। तो यहाँ पे समझना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे कल्चर जो है ना, वही कल्चर संभाल पाएगा इसको जो चेंज के पीछे भागता है। चेंज का क्या मतलब है? चेंज का मतलब होता है ना कि आप एक ब्रांड यूज़ कर रहे हो, यूज़ कर लिया ठीक है, it's cool, it's cool, awesome, लेकिन फिर आप सोचो यार कुछ चेंज करते हैं। जो कल्चर इनहेरेंटली ऐसा रहता है ना, हम थोड़ा कुछ चेंज करते हैं कि मतलब भैया मारुति का गाड़ी ले लिया, चलिए अच्छा खासा चला लिए, दस साल चले, आप कुछ दूसरा करते हैं, यार ट्राई करते हैं, ह्यूंडई ट्राई कर लेते हैं या कुछ भी, कुछ भी, अरे टाटा ट्राई कर लेते हैं, कुछ भी कर लेते हैं। वो कल्चर जो है, कल्चर में अगर ये है तो कल्चर हेल्दी रहेगा, कल्चर में Competition बना रहेगा। अगर कल्चर ये हो गया कि मतलब लोड नहीं लेना है, ये मतलब दिमाग नहीं लगाना है, मतलब ये, ये आप लोग को पता चल जाएगा, काफ़ी लोग आपको मिलेंगे वैसे कि यार मुझे ये पता है, ये काम करता है, कितना भी मेरे, मेरे को लोड नहीं लेना। और मैं एकदम क्लियर करना, ऐसा आप कभी नहीं कर सकते कि हर चीज़ में हर समय चेंज करते रहो। आपका होगा कि किसी चीज़ में आप चेंज एक्सेप्ट कर सकते हो, किसी में नहीं कर सकते हो। अ, जैसे आप कंप्यूटर कंप्यूटर बना रहे हो, कंप्यूटर में आप खूब चेंज कर सकते हो, लेकिन आप गाड़ी में नहीं छेड़ोगे। भैया देखो हम कंप्यूटर का समझ रखते हैं तो हम कंप्यूटर संभाल लेंगे, लेकिन बाकी चीज़ें ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर बाकी लोग भी सब गाड़ी में वैसे कर देंगे, नहीं नहीं भैया हमको गाड़ी में रिस्क नहीं लेना है, तब हम लोग फंस जाएंगे। तो कल्चर जो है, कल्चर ऐसा होना चाहिए कि नहीं भैया चेंज करते रहो, बीच बीच में चेंज। अभी जैसे आप टाइमैक्स खरीद रहे हो, कल को जी शॉक खरीद लो, परसों को कुछ और खरीद लो, तो वो सब कल्चर हेल्दी रहेगा सब चीज़ के मामले में। तो वही बता रहे हैं, वो कल्चर एक फील होना चाहिए कि कुछ बदलते रहते हैं। जब तक वो बदलाव चलता रहेगा तब तक नए नए प्लेयर्स आते रहेंगे, Competition बना रहेगा, मोनोपोली नहीं बनेगा। और मोनोपोली में आपको थोड़ा सा लॉ लगाना पड़ेगा। बोले ऐसा क्यों? रहा बात की मोनोपोली कभी ऐसा नहीं होता कि जीरो परसेंट था नाइन्टी एट परसेंट, ऐसा नहीं होगा, वो धीरे धीरे एक स्केल कैप्चर करते जाता है। उसके बाद एक टर्नओवर पॉइंट आता है, यानी कि वो इतना बड़ा बन जाता है कि अब दूसरे को खरीद पाता है कि अच्छा तुम हमारे कंप्यूटर में एक काम करो, हम तुमको खरीद लेते हैं, हम तुमको खरीद लेते हैं, काम खत्म। जैसे आपको सिंपल छोटा एग्जांपल देते हैं कि एप्पल जो है, एप्पल में बहुत सारी technology लगती है फ़ोन में। तो रहा बात कि कई बार उनको होता ना कि इधर उधर से खरीदो, वो खरीदने लगे कंपनी को, अच्छा तुमने ये सॉफ्टवेयर बनाया, बहुत अच्छी बात है, एक काम करो आ जाओ हमारे अंदर, खरीद लिया। और बहुत लोगों को पता नहीं एनवीडिया ने भी कितने चीज़ को खरीदा है, खरीद लिया, आ जाओ हमारे अंदर, वो खरीद के पचा जाता है। अब जहां ये करने लग जाते हैं, अब तो जो Competition था उसी को आप गटक गए, Competition जो था आप उसी को गटक, समझ लिए कि अरे आ, ये फ़ोन है ना, ये ब्रांड बहुत अच्छा बना रहा है, बड़ी ब्रांड बोली ए आ जाओ, ए जी तुम हमारे पास आ जाओ। तो जहाँ पे वो होने लगता है, वो उसको रोकने के लिए लॉ ही चाहिए, क्योंकि ये समझना बहुत ज़रूरी है, जब भी थोड़ा सा रफ टाइम होगा लोग थोड़ा डर में लाएंगे, और जिनको है ना लाइन मस्ट गो अप, वो हमेशा तुरंत बेचने को तैयार हो जाएंगे कि अच्छा कोई खरीदने को तैयार तुरंत बेच दो। वहाँ पे आपको लॉ लगाना पड़ता है। जैसे कि अभी आपको बात करते हैं, यूके जो है लॉ लगा दिया कि एनवीडिया बीच में पकड़ाए थे कि वो सीधे आर्म खरीद लेते हैं, आर्म्स होल्डिंग यूके की है। और यूके बोला ना जी ना, ना ना जी ना, नहीं तो ये मोनोपोली दादा पोली हो जाते हैं। <laughs> तो वो लॉ होना चाहिए कि नहीं सर, कुछ कुछ चीज़ आपको नहीं, कुछ कुछ मर्जर में, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट पे भी लगाया गया था उसको तोड़ने के लिए, एप्पल पे भी अभी चल रहा है और वही गूगल पे भी चल रहा है। तो अब लोग बीच में देखो ना कि सब गूगल सब नाम क्यों चेंज कर रहे हैं, गूगल अल्फ़ाबेट बन गया, आपका फेसबुक ये बन गया, मेटा बन गया, क्यों? वो मोनोपोली का लॉ अब लगाया जा रहा है इन सब पे कि भैया आप तो कुछ ज़्यादा ही बढ़ रहे हो। तो कॉन्टेक्स्ट वही है कि लॉ लगाना पड़ता है तभी आप फेयर रख पाओगे, क्योंकि नहीं तो कम्पीट कैसे है। जैसे कि एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं, एयरक्राफ्ट जो है एक्चुअली कोई भी कंपनी बना सकती है, लोग बना लेते थे, तो रहा बात कि टिके क्यों नहीं कंपनी, बहुत सारी कंपनी थी। तो बात है ना कि बीच में एक बहुत गंदा ट्रिक निकाल दिया बोइंग सब कि एक काम करो, प्रोडक्ट का जो है, जो देखो हम भी वही स्टील खरीद रहे हैं जो आप खरीद रहे हो, हम भी वही कार्बन फाइबर खरीद रहे हैं जो आप खरीद रहे हो, हम भी वही एल्यूमिनियम ले रहे हैं जो आप ले रहे हो, ठीक है। तो सबका एक लिस्ट बनता है जिसे हम लोग कहते हैं बॉन्ग कॉस्ट, यानी बिल ऑफ मटेरियल्स। तो बॉम्ब मटेरियल जो आपका आ रहा है, जैसे मान लीजिए फाइव मिलियन आ रहा है, आपकी कंपनी इतनी बड़ी है कि आपका कई बिलियन का प्रॉफिट है। आप ये कर सकते हो ना, एक काम करो, फाइव मिलियन का जो ये क्राफ्ट है इसे फोर मिलियन बेचो, सर लॉस होगा, अरे बेचो, क्यों बेच रहे हो? ताकि जो कंपनी, अब देखिए पाँच में तो वो बेच नहीं सकता क्योंकि भाई उसने पाँच तो खर्च ही किया, उसे कम से कम छः में बेचना है तब जाके वो टिक पाएगा, तब ना जाके उसका प्रॉफिट होगा। लेकिन आप उतना बड़ा झटका बर्दाश्त कर सकते हो, मार्केट से हटा दिया, आप अपना लॉस उठा के मार्केट से उसे हटा दिया। तो ये सब पे बहुत गंदा केस हुआ है, जिसे कहते हैं एंटी कॉम्पिटिटिव लॉस। क्योंकि बड़ी कंपनी ना मतलब आराम से, अरे ये जैसे मान लीजिए अभी कल को कोई छोटी इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपनी आती है, वो धीरे धीरे चलने लगती है, बड़ी कंपनी सब जो है इंडिया की, वो आराम से ऐसा कर सकती है, काम करो थोड़ा सा लॉस लीडिंग कर दो अपना प्रोडक्ट को, थोड़ा सा, सर लॉस होगा यार कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा करो ओपनली, थोड़ा सा छः सात महीने के अंदर उसे हटा दिया जाएगा या दो साल, आप आराम से ऐसा कर सकते हो। बोल रहे हैं ना कि at the end of the day हमें फ्री में चाहिए, तो वो किया जा सकता है। तो ये समझिए लॉ जो है वो प्लेस में होना चाहिए थोड़ा ये सब नहीं नहीं सर, बॉन्ग से नीचे अगर आया तो मिसाइल मारना पड़ेगा और उसमें दिखाना पड़ता है कि सर आपका बॉन्ग कितना लगा है और उसे चेक किया जाएगा। और सर आप बिना प्रॉफिट के बेच रहे हो, हमें मूर्ख बना रहे हो, वो सब है तभी आपका ये नहीं होगा। अब रहा बात एनवीडिया में कैसे हो गया, उसमें दो तीन फॉल्ट है। ये अब जा रहे हैं, बोल रहे हैं ना बीच में, अब ये थोड़ा पर फंसाने लगे कि अच्छा क्या होगा अगर हम आर्म ढांप लें, इसलिए ये ये अब वो यहाँ पे जा रहे हैं कि इन पे ब्रेक लगाने के लिए अब थोड़ा सा गवर्नमेंट सब ध्यान दे रही है। तो वही समझिए थिंग्स को फेयर रखना है, क्योंकि पॉसिबल ये जो प्रॉफिट है, शुरू का जो प्रॉफिट है, अगर उसे अनफेयर एनवायरनमेंट में लगाएंगे तो आप आराम से मोनोपोली बना लेंगे। आपका जो स्टार्टिंग प्रॉफिट था, ये ऐसा समझ लेंगे जैसे आप इन्वेस्टमेंट बहुत पहले से करने लगे, आपका पैसा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, वही वाला गेम आ जाता है इसमें। तो अवेयरनेस यहाँ पे हेल्थ का एक की होता है, यानी कि जितने लोग चेंजेस के पीछे भागते हैं कि यार मैंने ये यूज़ किया था, ठीक है, that's all cool and well, अब चेंज कर देते हैं, बल्ले बल्ले, अरे यार ये किए थे ठीक है, सब चीज़ ठीक है, चेंज कर देते हैं, बल्ले बल्ले। ये कल्चर है कि यार चेंज करते रहो, अरे बहुत अच्छा है लेकिन कुछ बदलो, सब आगे रहेंगे, नहीं तो Competition खत्म हो जाएगा। और लॉ होने चाहिए कि नहीं सर कुछ ज़्यादा कर रहे हो आप। अब बात करते हैं Corruption का। तो यहाँ तक तो हमने जितना भी सिस्टम के बारे में बात की, ठीक है, ये Competition एक सिस्टम हो गया, Mass Production एक सिस्टम हो गया, आपका ये विश जो डिज़ायर है हमारा सिस्टम होता है, ये सारे चीज़ मिलके एक इकोसिस्टम बनाते हैं जिसे हम लोग इकोनॉमिक्स कहते हैं, बल्ले बल्ले। लेकिन आप पता ही होगा, कोई भी पढ़िए, चाहे बायोलॉजी पढ़िए, चाहे केमिस्ट्री पढ़िए, चाहे फिजिक्स पढ़िए, उसमें घूम फिर के आएगा कि हर सिस्टम समय के साथ फेल होना शुरू हो जाता है। आप मशीन बनाइए वो ब्रेक डाउन करेगा, बायोलॉजिकल एंटिटी है वो सड़ेगा, वो आप समझ लीजिए हमारा कैंसर क्या है, हमारा ही बॉडी माल फंक्शन कर रहा है, बाहर से नहीं आता है कैंसर। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हर चीज़, हर सिस्टम बायोलॉजिकली फेल होगा, रॉट करेगा, ये मतलब ये लॉ ऑफ नेचर है। आप हो इस दुनिया में, इस रियलिटी में तो होगा। जैसे बोलते हैं ना, जन्म होने के बाद सिर्फ मृत्यु फिक्स हो जाती है, वही वाला बात है।
तो इसको कैसे सॉल्व करें? इसके लिए सिंपल, जैसे हमारा बॉडी अपने आप को करता है, मेंटेन करते रहिए और रिपेयर करते रहिए और defined rule of law. Rule of law इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं कि वो रूल है, सही है गलत है, सबको उसको फॉलो करना है। जब तक सब उसको फॉलो कर रहे हैं तब तक गेम फेयर रहता है, गेम फेयर रहना चाहिए। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। जैसे बीच में सिंपल एग्जांपल देते हैं, चाइना ये कर रहा था लॉस लीडिंग करके स्टील फ्लड कर रहा था मार्केट में सबका, और बहुत सारी कंट्री उस पर ये लगा दी, सैंक्शन लगा दी कि भैया ये क्या बात हो गया कि भैया स्टील बना, मतलब आपको पता है स्टील बनाने का इतना खर्चा तो आना ही है, आप थोड़ा सा प्रॉफिट लगा के बेचोगे ही। यहाँ पे आपका भैया हमारा खुद का मतलब नेशनल स्टील जो है वो मान लीजिए सौ रुपया टन आ रहा है, आप बेच रहे हो दस रुपया टन में, इसलिए भाई इतना चूना मत लगाओ। वो सीधा था कि हम आपके मार्केट को उड़ा देते हैं, जो कर लिया वो सक्सेसफुली काफ़ी सारे छोटे देश को उड़ा डाले, लेकिन बड़ा बड़ा देश जो था जैसे इंडिया इंडिया बोले ना जी ना, वो इतना मूर्ख मत बनो। तो इस वो कैसे हुआ, रूल ऑफ लॉ लगा दिया गया सर, वो बॉन्ग से नीचे आप कैसे उतर गए, तो वो जब तक करेंगे तभी तक होगा। तो ये सब करते कैसे, ठीक है, ये तो हमारी इच्छा हो गई, करते कैसे। इसको करने के लिए हम लोग बिल्ड एंड मेंटेन एजेंसीज करते हैं, जैसे कि इंडिया की एजेंसी है Competition कमीशन ऑफ इंडिया, इन सब का काम होता है। जैसे कि अभी भी रिसेंटली लड़ाई झगड़ा हो रहा था कि पार्ले जी पे एक कंपनी हड़प्पा मारना चाह रही थी, पार्ले जी इनके पास चला गया, बोला भैया ये क्या है, हड़प्पा मार रहे हैं हम पे। तो ये सब जब तक चलते रहेंगे तभी तक देश हेल्दी रहेगा। मैं एकदम क्लियर कर देना, हर हर छोटी चीज़ पे होता है, अनाज से लेके शैम्पू से लेके साबुन तक में, सब चीज़ में इन सबको ध्यान लगाना पड़ता है, यही इनका काम है। तो जब तक ये लोग अपना काम ईमानदारी से कर रहे हैं तब तक हमारा फेयर मार्केट जो है बचा हुआ है। जब तक फेयर मार्केट है आप और हम बचे हुए हैं। आपको लग रहा है अभी का समय खराब है, मार्केट अनफेयर हुआ, सोवियत यूनियन की तरह भूखे मारे जाएंगे, या बांग्लादेश की तरह, या श्रीलंका की तरह, या पाकिस्तान की तरह। तो समझ लीजिए, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इन सबको बिना Corruption के काम करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हमारे पास कुछ नहीं है। और रूल समझिए, रूल जो आपने लिख दिया, ठीक है ना, हमने ये रूल लिख दिया बल्ले बल्ले, लेकिन उसका कोई दांत तो थोड़ी है। रूल किताब जो है, किताब उड़ के आके थोड़े मारेगा किसी को कि भैया तुम ये क्या कर रहे हो, मतलब बॉन्ग से नीचे उतार रहे हो। उसको टीथ देना होगा, उसको थोड़ा ताकत देना होगा। वो कहाँ से आता है? इन्फोर्समेंट से। और इन्फोर्समेंट में भी काफ़ी जगह ना कंपनी थोड़ा ट्रिक निकाल दिया कि अरे हम इतना प्रॉफिट बनाते हैं कि जो इन्फोर्समेंट है ना उसको हम संभाल लेंगे। जैसे कि सर तुमने एक गाड़ी बेच दिया जो मतलब एकदम गाड़ी जो है आपकी ऐसी होनी चाहिए कि हवा से बना है, टूटने पे तुरंत फूट जाना चाहिए। मतलब ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए कि आदमी अंदर बचना चाहिए। हम लोग पहले ऐसी गाड़ी बनाते थे कि गरीब लोग ऐसे ही करते हैं हमेशा कि ऐसा गाड़ी बनाओ ना दीवार तोड़ दे, ठीक है सर, आदमी अंदर मर गया, अरे आदमी तो फ्री का है, नया आदमी आ जाएगा, गाड़ी को कुछ नहीं होना चाहिए, ये गरीब लोग करते हैं। वहीं आप यूरोप में देखिए, यूरोप में गाड़ी ऐसे रहते हैं जो अगर आगे बच्चा भिड़ा गाड़ी आगे से कोलैप्स कर जाएगी। इसीलिए आप देखिए कि बहुत सारा मॉडल, मारुति भी बदनाम है, चाहे ह्यूंडई देख लीजिए, भैया बाइक से भिड़ रहा है वो आगे से कैसे कुचल जा रहा है, वो बनाया गया। वो यूरोप में अगर बेचने की कोशिश कर रहे होंगे तो उनको वो देना पड़ता है कि नहीं सर गाड़ी का कोई कीमत नहीं, बच्चा फ्री का अगर बच, बचने का संभावना दस परसेंट भी बढ़ रहा है, आप क्रिम्पल जोन फ्रंट में डालो, क्रिम्पल जोन आप फ्रंट में डालो, और उसका एक बेनिफिट होता है कि माइलेज बढ़ जाता है, ठीक है, वो आपने कर दिया।
लेकिन अगर मान लीजिए कि ये सब कंपनी काम करे कि भैया आपका क्रिम्पल जोन है, लेकिन गाड़ी के अंदर भी आदमी आया, आपने टेस्टिंग नहीं की, आपने डिज़ाइन बनाया ही नहीं, गाड़ी अंदर अंदर भी आदमी चल रही है, तब किसी को तो होगा ना। अब फिर मान लीजिए कंपनी ने गाड़ी बेच दी, गाड़ी धांधली थी, क्रिम्पल जोन होने के बाद भी कहना क्योंकि क्रिम्पल जोन टेस्ट नहीं किया गया, उन्होंने नहीं डिज़ाइन किया। अब कुछ कुछ केसेस में बहुत बुरा है, स्टीयरिंग व्हील ही आपका छाती फोड़ रहा है, इसीलिए अमेरिकन गाड़ी में स्टीयरिंग व्हील में ये रहता है, कोलैप्सिबल सेक्शन रहता है, वो स्टीयरिंग व्हील धंस जाएगा, आपका छाती नहीं फोड़ेगा। मान लीजिए उसने उसने पैसा काट दिया, तो क्रिम्पल बाहर से आप देख सकते हो, लेकिन उस स्टीयरिंग ने क्या, अब रहा बात उन पर फाइन चढ़ेगा, कितना फाइन चढ़ा सर? दो करोड़ का। कितना प्रॉफिट हुआ है इनको? छः सौ करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, दो करोड़ इन पर फाइन पड़ा है, उनको क्या फ़र्क पड़ेगा? ये समझना बस, ये फाइन और पेनल्टी जो है, इसीलिए जो गूगल हो, फेसबुक हो, इन सब पे इतने फाइन्स पड़ रहे हैं, क्यों नहीं फ़र्क पड़ रहा है? फाइन्स बहुत छोटा है, मतलब कि आप बिलियन डॉलर तो शुद्ध प्रॉफिट, मैं रेवेन्यू नहीं बोल रहा हूँ, प्रॉफिट निकाले हो आप बिलियन डॉलर का, वहाँ पे आपको कोई बोलेगा तुमको पाँच मिलियन देना पड़ेगा, बोले लो मुँह पे मारेगा वो ऐसे, लो तुम मेरा दिमाग मत खाओ लो। तो यही समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर रूल्स एंड रेगुलेशन है और उसका दांत नहीं है, उसका कोई मतलब नहीं है। इसका तो ऐसा मतलब कि ये कोई बड़ा सा कंपनी ना, वो एकदम चाहे इन्फोसिस लीजिए या कल को भगवान करे ऐसा ना हो, लेकिन मान लीजिए टीसीएस कल को पता चला कुछ धांधली कर रहे थे और फिर उनको फाइन आता है, तुमको दस लाख रुपया देना पड़ेगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि दांत होना चाहिए, लॉ के पास दांत नहीं है कोई काम नहीं, टीथ होना चाहिए। फाइन्स और पेनल्टी जो है, जेल जाइए, ये नहीं कि सर हुलुलु नहीं, जेल जाइए ना महाराज, जेल जाइए। तो वो सब समझना बहुत ज़रूरी है। और कल्चर किस लेवल पे कंट्रोल कर रहा है? कल्चर इसी को कंट्रोल कर रहा है। आप और हम Competition को डायरेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन इन्हें बना सकते हैं, इन्हें होल्ड अकाउंटेबल कर सकते हैं। आप और हम बहुत सारा मास कंट्रोल, ये जो Mass Production है उसका वेक्टर नहीं कंट्रोल करते हैं, लेकिन Corruption पे हमारा कंट्रोल रहता है, क्योंकि हमारे से ही है ना, आसमान से नहीं आ रहा है, वो हमारे से है। तो Corruption को जो है, और ये समझना पड़ेगा, Corruption को हेट आप नहीं कर सकते, क्योंकि ये पेनल्टी है। जैसे बोलते हैं, जैसे कोई किसी का जन्म होता है तो डेथ फिक्स हो जाती है, तो कोई चीज़ है तो उसमें Corruption फिक्स हो जाता है कि होगा, बस कम रखना होता है। आपको ये कभी नहीं कर सकते कि जीरो हो, लेकिन ऐसा कर सकते हो कि भैया पाँच से छः परसेंट से ज़्यादा हम बढ़ने नहीं देंगे, पाँच से छः से ज़्यादा हम बढ़ने नहीं देंगे, चलो दस हो गया, लेकिन आपका Corruption सिक्सटी सेवेंटी परसेंट चला गया तब आप मारे जाओगे। तो कॉन्टेक्स्ट वही होता है कि Corruption जो है उसको आपको एज ए डिजीज देखना पड़ेगा। जैसे कि आप, आप हो एक उम्र के बाद आपकी बॉडी बोल ही जाएगी ना, तो Corruption वैसे समझिए कि एक उम्र के बाद लोग भूल जाएंगे, तो आपको निकालना पड़ेगा। लेकिन अगर मान लीजिए देश मूर्ख है और देश ऐसा करता है ना कि पैंसठ साल तक लोग एक ही पोस्ट पर बैठे हुए हैं, तो देश मर जाएगा। हमें तो तीस, हमें साठ में ही निकाल देते हो, लेकिन ये लोग अगर वहाँ ऊपर में बैठे रह जाएंगे कि हाँ भैया हम पचहत्तर साल से कर रहे हैं, भैया आप आउटडेटेड हो, जेन्युइनली खतरा हो, और प्लस आप वो पोस्ट लेके बैठे हुए हो, दूसरे को हम बैठाएंगे कैसे? तो हमको और ब्यूरोक्रेसी बढ़ाना, और पोस्ट भी बढ़ाओ, पोस्ट बढ़ाएंगे तो और खर्चा बढ़ जाएगा। तो समझना बहुत ज़रूरी है कि हमें Corruption को संभालना पड़ेगा, वो हमारी जिम्मेदारी है। बाकी सारा में हमारे कंट्रोल में उतना नहीं, लेकिन Corruption हमारे हाथ में है। इन सभी लोगों को होल्ड अकाउंटेबल करना है। अगर ये लोग नहीं किए, इकोनॉमिक्स का सारा सिस्टम बेकार हो जाएगा।
तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन मनी पैराडॉक्स के बारे में, COST Paradox के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक करते हैं, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलो कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने फिर देखा जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।